जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे साइड पे सभी कॉलम में बॉक्स लगा हुआ है, सेटिंग लगा हुआ है। तो ये सेटिंग कैसे लगाते हैं, क्या तरीका रहता है, कैसे इसमें बॉक्स लगाया जाता है, कैसे सपोर्ट लगाया जाता है, इसके बारे में अगर पूरा डिटेल से जानेंगे तो आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्त यार में भी शेयर कीजिए। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हथौड़ी से यहाँ सेटिंग के ऊपर ठोक रहा है, इसलिए ठोक रहा है कि ताकि इसमें हनीकॉम्ब ना आ जाए। मतलब जब आप इस सेटरिंग को खोलेंगे तो उसमें कहीं कहीं गट्टी ना रह जाए, अच्छा से पूरा फिनिशिंग कपड़े, इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ छोड़। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि इस टायर से इस कॉलम को सेटिंग लगाया गया था, कॉलम में सेटिंग लगाया था, अब टायर को खोला जा रहा है। यहाँ पे देखिए बत्ता में लगाया गया था। तो ये चीज़ क्या करना है कि जब भी आप ढलाई करते हैं, कलम की ढलाई करते हैं, तो उसमें सेटिंग जो लगाते हैं उसको आप 24 घंटे के अनुसार एज पर ड्राइंग आपको दिया रहता है, 24 घंटे के अंदर इसको खोल देना रहता है। और खोलने समय ये ध्यान देना रहता है कि आराम से खोले ताकि आपका जो कॉलम है वो कहीं टूटे ना, कहीं पे बर्बाद ना हो। ये चीज़ आपको बखूबी ध्यान रखना है। तो इसमें जो बॉक्स लगाया गया है, ये बॉक्स हम कैसे लगाते हैं, जैसे कि मान लीजिए साढ़े चार सौ बाई ढाई सौ कॉलम है, तो इसका बॉक्स मैंने सेटिंग कैसे लगाएंगे इसके बारे में पूरा अभी डिटेल से बनाऊँ। तो इसमें आपको और सेटिंग लगाने के बाद इसमें क्या क्या, जैसे इसमें सिकंजा से करते हैं, सिकंजा कसते हैं एक मीटर बाई एक मीटर में, एक मीटर में कसते हैं और उसके बाद उसमें आपका गुगु नट लगाते हैं, टाई रड लगा के इसको कसते हैं अच्छे से। तो इसका बॉक्स का जो मेकिंग है, मतलब सेटिंग कैसे लगाते हैं, कितना में कितना बोर्ड बनाएंगे। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं ये साढ़े चार सौ का बोर्ड है और इसमें पलाई और जो बॉटम है पचहत्तर एम एम का वो बाहर निकल गया। ये जो हमारा बोर्ड है ढाई सौ का बोर्ड है। ये दोनों बोर्ड का मेकिंग कैसे करेंगे, जैसे ये कॉलम अढ़ाई सौ बाई साढ़े चार सौ का है, इसके बारे में पूरा देखिए। अभी यहाँ पे सारा में अभी ये सेटिंग लगेगा, बोर्ड लगेगा। यहाँ पे मिस्त्री चढ़ गया और इस बोर्ड को मेकिंग करके यहाँ पे सभी मिस्त्री लोग, लेबर लोग को, लेबर मिस्त्री लोग के देंगे। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे लग चुका है और यहाँ पे ये टायराइड क्या कर रहा है, कस रहा है आराम से। और यहाँ पे सिकंजा देखिए आप लगा हुआ है। तो इसी प्रकार हमको लगाना है। और इस बोर्ड का मेकिंग कैसे करना है इसके बारे में जैसे कि हम देख सकते हैं पूरा टाइनट गुडनट से पूरा इसमें कस रहा है, अच्छे से कस के लगा रहा है। ये चीज़ आपको ध्यान देना है कि इसमें गुगु नट कसने के बाद इसमें प्लम्बम से मिलाना, माने जो हमारा साहुल होता है उससे मिलाना है, ताकि आपका जो कॉलम है पूरा सीधा रहे और अच्छा रहे। अब बाद में ऊपर जब जाए तो पूरा सीधा जाए, टेढ़ ना हो। इस प्रकार हम क्या करते हैं, पहले इसका सिकंजा से पूरा कस लेंगे, गुगु नट से कस लेंगे, इसके बाद इसमें पूरा मला। अब यहाँ देखिए Board making हो रहा है, ये ढाई सौ का है और ये साढ़े चार सौ का। तो पहले दो गो जो हमारा बोर्ड है अढ़ाई सौ का पूरा काट लेंगे, पूरा फिक्स काट लेंगे। और जो हमारा साढ़े चार सौ का बोर्ड, जैसे कि इसका लंबाई है पूरा अपना ये साढ़े चार सौ का बोर्ड है। इसकी पूरी जो मेरा एक जो लंबा रहेगा जितना एक पलाई का उसी हिसाब से हम काट लेंगे और जो हमारा बोर्ड बना रहेगा अढ़ाई सौ बाई अढ़ाई सौ का पूरा बना लेंगे, दो बना लेंगे। और जो साढ़े चार सौ का है वो साढ़े चार सौ फिक्स पलाई भी काट के बना सकते हैं या दूसरे तरीका से बना सकते हैं कि पच्चीस पच्चीस एम एम पलाई यानी पाँच सौ भी पलाई काट सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि नीचे से बाता पच्चीस पच्चीस दोनों तरफ लगा देते हैं, ज़्यादा निकाल देते हैं ताकि जो अढ़ाई सौ का बोर्ड है वो आन के इसमें अच्छे से बढ़ जाए। अगर पलाई करेंगे तो पचास एम एम आपका ज़्यादा हो जाएगा। इसलिए क्या करते हैं लोग, कोई लोग पलाई का भी बनाते हैं और कोई लोग क्या करते हैं बॉटम का भी निकाल के बना देते हैं। और इसका पीछे सपोर्टिंग के लिए यहाँ देखिए बॉटम, दो बॉटम ठोका जाता है, बीच बीच में भी बॉटम ठोका जाता है ताकि इस पीछे से ये टूटे ना और पीछे से पूरा इसका सपोर्ट बना रहे, इसलिए हम पीछे से दोनों में आप क्या करते हैं बॉटम के बीच में भी बॉटम देना रहता है ताकि ये जो आपका प्लाई है पूरा मजबूत रहे और कभी इसका नुकसान ना हो। जब इस पर कंक्रीटिंग किया जाए, इसमें कंक्रीटिंग किया जाए तो ये फैले ना और टूटे ना, जिससे हमारा कॉलम क्या हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, टूट जाएगा। इसलिए हम यहाँ क्या करते हैं दोनों तरफ बटा देते हैं पचहत्तर एम एम का, और जो चार इंच का बाता रहता है उसमें पूरा होल करके और टाई रॉड से, टाई रॉड में गुगू नट लगा के पूरा कस देते हैं ताकि हमारा जो सेटिंग है पूरा अच्छा रहे। जैसा कि आप देखिए सभी में छेद किया गया है। और यहाँ पे दो मेरा बोर्ड है, एक अढ़ाई सौ का है, एक साढ़े चार सौ का है। इस बोर्ड को अभी यहाँ पे पूरा मेकिंग करके रख देगा, इसको बाद में पूरा इसको में कॉलम में लगाया जाएगा।